गैज आपने एक सही वीडियो के उपर क्लिक किया है क्योंकि आज की इस वीडियो में आप लोग को थमनेल बनाना सिखाने वाला हूँ यानि की पूरा टूटोरियल देने वाला हूँ क्योंकि अगर आप लोग मेरी वीडियो के thumbnail को देखोगे तो भाई वो कुछ next level के होते हैं तो आज की इस वीडियो में आपको step by step सिखाने वाला हूँ कि आप लोग इस type के thumbnail कैसे बना सकते हो और जो आज मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ अगर आप लोग उस तरीके से अपने thumbnail को save करोगे तो भाई आपका thumbnail बिल्कुल HD quality में save होगा इस वीडियो को देखने के बाद में आप बिल्कुल अच्छी तरीके से thumbnail बनाना सीख जाओगे वो चाहे मेरे जैसा हो चाहे मनोच दे जैसा चाहे जिस भी creator जैसा आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद में आप लोग हर टाइप के thumbnail बनाना सीख जाओगे तो भाई वीडियो बहुत ही जादा knowledgeable होने वाली है तो बिना दरीके वीडियो को सुरू करते हैं और सीधा चलते अपनी mobile की स्क्रीन पर तो यहाँ पर मैं अपनी mobile स्क्रीन पर आ चुका हूँ तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने mobile में pixel application को open करना है दिन यहाँ पर मैंने open कर लिया है और open करने के बाद यहाँ पर सबसे पहले जो हमारे थमनेल का size होता है उसको यहाँ पर हम सेलेट करेंगे तो इसके लिए आपन 3.1 एकन पर click करेंगे यहाँ से हम जाएंगे image size के ओपर यहाँ से आपको YouTube थमनेल को choose करना है यहाँ से हम OK के ओपर click कर देंगे और जब आप लोग यहाँ पर OK के उपर click करोगे तो यहाँ पर हमारा size ready हो जाएगा तो यहाँ पर आपको जो नीचे side में कुछ option दिखेंगे तो यहां पर आपको सबसे last वाले option पे ख्लिक करना है यहां पर आपको एक option लिखे का color का आपको color वाले icon पे click करना है यहां पर आपको कुछ इस type का background create कर लेना है यहां प्लेट क्लिक करना है फो मैंने पिछली वीडियो में बता दिया है तमनेल के उपर जो मैंने वीडियो बनाई थी देन उसको आप लोग वहाँ से देख करके आप लोग इस टाइप का बेक्ग्राउंड कर सकते हो अधरुआज मैं इसको क्रेट कैसे किया तो यहां से मैं प्लेस के उपर किलिक करूँगा तो यहां पर मैंने इस साइड में यह ड एंड यहां से हम सबसे पहले अपनी फोटो को लेंगे तो यहां से हम इमेज के पर क्लिक करेंगे एंड यहां से हम अपनी फोटो को ले लेंगे आप जिस भी फोटो को लगाना चाहते है आपको उस फोटो को ले लेना है जैसे कि यहां से मैं इस फोटो को लगाना चाहता हू एंड यहां से मैंने फोटो को ले लिया एंड यहां से मैं इसको रूटेट कर दूँगा एंड यहां पर मैंने फोटो को ले लिया है एंड इसके साइज को यहां से मैं थोड़ा सा बड़ा करूँगा एंड इसको मैं यहां पर कुछ इस टाइप से सेट कर दूँगा एंड इसको सेट करने के बाद मैं आपको उपर साइड में ये लेयर का इकन दिखेगा तो सिंपली सापको उसके उपर क्लिक करना है एंड यहां से हम इसको अपनी जो हमारी फोटो है इसको यहां से लोक कर देंगे ताकि अब हमारे को कोई डिश्टब बगएर ना हो दिन इसके बाद यहां से हम एक अपनी स्क्रीन सोट को लेंगे जो कि आप लोगों ने थमनेल में देखा है हुआ तो यहां से हम इमेज के उपर क्लिक करेंगे एंड यहां से हम अपनी उस और स्क्रिंसोट को ले लेंगे तो यहां से मैं अपनी स्क्रिंसोट को ले लिया एंड यहां से मैं इसको side-side से थोड़ा सा कट कर दूँँगा कुछ इतना यहां से मैं right के उपर क्लिक करूँगा तो यहां पर हमारी यह screenshot add हो चुकी है तो इसके size को यहां से मैं थोड़ा सा छोटा करूँगा and इसको मैं यहां पर कुछ इस type से add कर दूँगा कुछ यहां पर and इतना करने के बाद यहां से मैं क्या करूँगा and यहां से मैं फिर से image वा लेकिन पर click करूँगा एंड यहां से मैं एक phone PNG को ले लूँगा तो इसका link आपको description box में मिल जाएगा एंड यहां से मैंने phone PNG को ले लिया बट उससे पहले जो हमारी screen shot है इसको यहां से हम लोग करेंगे तो यहां से हम layer वाले एक पर जाके एंड इसको यहां से लोग कर देंगे एंड यहां पर मैंने set कर लिया एंड इसको भी मैं यहां से लोग कर दूँगा देन इतना करने के बाद आपको यहां से क्या करना है एंड यहां पर हम लिखेंगे सबसे पहले एक test तो उसके लिए आपको क्या करना है यहां से हम plus वाले icon पे click करेंगे यहां से हम test को ले लेंगे यहां पर हमने सामने एक नया test आ चुका है तो यहां पर हम लिखेंगे जो आप लिखना चाहते हैं वो आपको लिख लेना है तो यहां पर मैंने अपना अगला keyword लिख लिया है एंड इसके size को यहां से मैं थोड़ा सा बड़ा करूँगा कुछ इतना एंड यहां पर मैं एक found को add करूँगा तो यहां से मैं found वा लेकिन पर जाऊंगा एंड यहां से मैं इस found को add कर लूँगा एंड इस found का link भी आपको description box में मिल जाएगा और यहां से मैं ok को पर click करूंगा तो यहां पर हमारा font add हो चुका है एंड इसको यहां से मैं थोड़ा सा चोटा करके एंड इसको मैं कुछ यहां पर कुछ इस type से add कर दूँगा कुछ यहां पर इंड इतना करने के बाद यहां से मैं इसके color को white ही रखूंगा इतना करने के बाद आपको फिर से image वा लेकिन पर click करना है यहां से मैंने कुछ download thumbnail किया है मनोज देखे तो इनको यहां से हम add करेंगे कुछ यहां पर तो इनके size को यहां से मैं छोटा कर लेता हूं और इसको यहां से मैं थोड़ा सा rooted करके और यहां पर कुछ इस type से add कर दूँगा और यहां से मैं एक और thumbnail को add करूँगा और इसको मैं यहां से छोटा करके इस side से rooted करके इसको मैं यहां पर add कर दूँगा कुछ इस type से और यहां पर मैंने add कर दिया एंड इतना करने के बाद यहां से मैं फिर से इमेज वा लेकिन पर आके यहां पर मैं पिक्सल अप्ली केशन की जो आप वो होती है इसको मैं यहां पर एड कर लूँगा तो यहां पर आपको राउंड वा लेकिन पर क्लिक करना है एंड इसको यहां से हम कट कर लेंगे कुछ इस टाइप से तो यहाँ पर मैंने कट कर लिया एंड यहाँ से मैं राइट के उपर किलिक करूंगा एंड इसके साइज को यहाँ से मैं थोड़ा सा चोटा कर लूँगा थोड़ा सा नहीं बहुत ज़्यादा चोटा करूंगा and इसको मैं यहाँ पर add कर दूँगा कुछ इस type के इसको thumbnail को मैं थोड़ा सा pass में कर देता हूं and यहाँ पर मैंने कर दिया and इतना करने के बाद यहाँ पर मैंने अच्छी तरीके से set कर दिया है बट ये जो हमारा ये सारा पार्ट है ये माटेरियल है इसको मैं थोड़ा सा थोड़ा सा सभी को उपर करूँगा तो वो मैं पहले कर लेता हूं एंड इसके size को यहां से मैं थोड़ा सा बड़ा करूंगा एंड इसके size को यहां से मैंने कुछ इतना कर दिया एंड अम मैं इसके यहां से color को change करूंगा तो उसके लिए यहां से मैं color वाल एकन पे click करूंगा एंड इसके color को यहां से मैं yellow color का कर दूंगा तो यहाँ पर मैंने कर दिया यहाँ पर मैंने कुछ इतना कर दिया इतना करने के बाद यहाँ से मैं image वाले एकन पर click करूँगा यहाँ से मैं एक png को add करूँगा यहाँ पर मैं एक light png का use करूँगा तो यहाँ से मैं light png को ले लेता हूँ जैसे कि मैंने यहाँ पर इस PNG को लिया इसको मैं यहाँ से थोड़ा सा crop कर देता हूँ यहाँ से मैं right के उपर click कर दूँगा यहाँ पर हमारी PNG add हो चुकी है तो सबसे पहले यह जो हमारी layer वा लेकिन पर click करेंगे and सारे जो हमारे material हैं इसको मैं कुछ यहाँ पर add करूँगा यहाँ से मैं थोड़ा सा उपर आऊंगा यहाँ पर आपको एक option दिखेगा to back का तो simply से आपको इसके उपर click करना है and जब आप लोग इस वा लेकिन पर click करोगे तो यह जो हमारी png थी यह सबसे यहाँ पर नीचे चली जाएगी तो अब हमारा जो png था पिक्सल लेब वाला वो देखने में अच्छा लग रहा है तो यहाँ से मैं इस png को भी यहाँ से लोग कर दूँगा और इतना करने के बाद यह जो हमारे मनोज दे वाले thumbnail है मैं इनके उपर click करूँगा यहाँ से मैं थोड़े सा नीचे आऊँगा यहाँ पर आपको एक option दिखेगा इस stroke का तो यहाँ से मैं इसके उपर click करूँगा इसको मैं यहाँ से on कर दूँगा ऐसी मैं दूनों थमनेलों में कुछ इस type से कर दूँगा इसको भी मैंने यहाँ से on कर दिया अब यह देखने में बहुत ही अच्छा लगने लगा है तो अब मैं क्या करूँगा यहाँ से मैं image वाल एकन पर click करूँगा यहाँ से मैं एक png को लूँगा इस png को आपको download कांसे करना है वो भी मैं आपको आगे वीडियो में बता दूँगा यहाँ से मैं एक fog png को लिया तो यहाँ से मैं right के उपर click करूँगा अब इसके color को आपको क्या करना है आपका जो जिस color का background है आपको उसी color करकना है तो यहाँ से मैं इसको blue color का कर दूँगा यहाँ पर मैंने कर दिया एंड इसको मैं यहाँ पर कुछ इस टाइप से एड करूँगा एंड यहाँ पर मैं टू बैक के उपर किलिक कर दूँगा देनी हैं यहाँ पर मैंने कुछ इस टाइप से इसको लगा दिया एंड यहाँ से मैं इसकी एक और कोपी करूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर एड करूँगा फिरसे तू बैक के उपर किलिक कर दूँगा एंड यह सारी पियो यहाँ से सभी को यहाँ से लोग कर दूँगा तो इतना करने के बाद हमारा dummy बीलकुर रेडी हो चुका है तो यहां से हम सेर वाले किन पर क्लिक करेंगे यहां पर आपको अल्टरा चूज करना है तो उसके लिए यहां पर आपको एक डाउन एरो का आउप्सन दिखेगा तो सिंपली से आपको इसके उपर क्लिक करना है यहां पर आपको अल्टरा सेलेट कर लेना ह इतना करने के बाद यहां से हो के उपर क्लिक करेंगे तो यहां पर हमारा थमनेल बिलुकुल HD quality में से हो जाएगा तो अगर आप लोग इस वीडियो को यहां तक देख रहे हो तो आई होप आप लोग थमनेल बनाना सीख गए होगे और अगर आप लोगों को अभी भी कोई डा तो अम इते किसी नाइट वीडियो में किसी नाइटों की साथ तब तक लिए जैहिंद वने मात रहां